हाई प्रेंट्स किया आपको भी कांसी की समश्या रहती है बह चाहे पुरानी हो या कुछ दिनों की हो तो आज इस वीडियो में हम बहुत बड़ी एक नुश्के के बारे में जानेंगे यह एक एक एंसी होम रेमेंडी है जिसके इस्तिमाल से आपकी पुरानी से पुरानी कांसी बहुत तेजी से और आसानी से ठीक हो जाएगी फिर चाहे आपकी कांसी सूकी हो या पिर गिली दोनों में बहुत अच्छा आराम देता है यदि आप भी कई तरह की दवाईया और साइरब लेकर ठक गए हैं तो इस नुश्के को जरूर आजमाएं आज हम जो नुश्का बनाने बाले हैं बहुत इसे बनाने के लिए जो भी चीज़े चाहिए बहुत आपकी किचन और घर में आसानी से मिल जाएंगी इस नुश्के को बनाने के लिए हम 5 चीज़ों का इस्तिमाल करने वाले हैं सबसे पहली जो चीज़ आती है बहाती है काली मिर्च यह हमारे सरीर में जो भी स्वास नलियों में बलगम जम जाता है उसे पतला करके सरीर से बाहर निकलती है जिससे कि आपका infection कम हो जाता है और आपको कांसी में आराम मिलता है इसके बाद आता है कालर नमग ये भी आपकी स्वास नलियों को रिलेक्स करता है और सांती सांती आपके जकड़न को दूर करता है अजबाइन ये आपके चेस्ट कंजेक्शन को दूर करती है और आपकी कांसी में आराम देती है हरी इलाइची इसके अंदर कुछ ऐसी प्रोपर्टी होती है जो कि आपके इंपेक्शन को दूर करती है और आपको बलगम में आराम देती है लाश्ट और मेतपूर आता है अद्रक, अद्रक के अंदर anti-inflammatory property होती है जो कि आपके फेंपडो और स्वासनाल को ठीक करती है और 37-38 में रिलेक्स करती है अब इस नुस्के को बनाने के बारे में जानते हैं इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक चोताई चमच काली मिर्च पाउडर एक चोताई चमच काला नमक बन टेबल स्पून आपको चाहिए अजबान और चार टेबल स्पून आपको चाहिए कसा हुआ अधरक और साथी लाइचि इनफ सबिकों मिला लेना है इसके बाद आपको आपको जाहिए इस को आपको आपको कड़ाई में डालना है रहा को सा पाँ डाल देना आई जीसे कि ये गुड़ चिपके पानी नहीं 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 दृब MR-Roc दिन में जब भी आप इसे लेते हो तो आपको इसको कोई भी खटटी चीज ये टब्र तरफ़े इसके साथ नहीं ले ना है इसके अधो कई ज्यादा काउंसी की प्रव्लम है तो आप आपको यदि इससे बच्चों को देना है तो दस साल के उपर के बच्चों को आप दे सकते हैं परन्तु आपको इसकी मातर कम करना है आपको एक चोता ही चम्मच यानि की एक बटा चार चम्मच आपको इसको देना है दोस्तो वीडियो अच्छी लगए इस वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब गरे इस तरह के इंपर्मेटिक वीडियो लाते रहते हैं धन्यवाद